टाउन से लेकर बीटाउन तक की दुनिया में अपनी खास पहचान बनाने वाली वेटरन एक्ट्रेस surekha sikri अब हमारे बीच नहीं है। आज शुक्रवार की सुबह हार्ट अटैक के चलते 75 वर्षीय surekha sikri का निधन हो गया। surekha sikri बीते लंबे समय से बीमार चल रही थी। surekha sikri को साल 2020 में ब्रेन स्ट्रोक आया था, जिसके बाद से वह बिस्तर पर थी। शरीर के बाएं हिस्से में पैरालिसिस के कारण वह खुद से चल फिर भी नहीं पा रही थी। surekha sikri, जिन्होंने एक्टिंग की दुनिया में अपने दम पर अपनी अलग और ख़ास पहचान बनाई थी। surekha sikri ने तकरीबन 30 फिल्मों में काम किया। वहीं सबसे ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिली उन्हें टीवी शो बालिका वधू से। जी हाँ, बालिका वधू में उन्होंने दादी सा का किरदार निभाया और हर घर में वह दादी सा के नाम से मशहूर हो गई। उस दौरान वह 63 साल की थी। वहीं surekha sikri ने इस टीवी सीरियल के अलावा भी कई टीवी सीरियल में काम किया, लेकिन जहां एक ओर उन्होंने अपनी शानदार एक्टिंग, अपनी अदाकारी के जरिए अपनी खास पहचान बनाई, इस मुकाम को हासिल करने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की, लेकिन उनकी एक ख्वाहिश अधूरी रह गई। हमारी इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिरकार surekha sikri अपनी कौन सी इच्छा को पूरी करना चाहती थी। दरअसल जानकारी के लिए आपको सबसे पहले बता दें कि surekha sikri ने बड़े पर्दे पर साल 1978 में डेब्यू किया था। उनकी पहली फिल्म थी किस्सा कुर्सी का, जिसमें उनके किरदार का नाम था मीरा। वहीं इस फिल्म के बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया। सिनेमा की दुनिया में उनका स्ट्रगल अभी शुरू ही हुआ था। वहीं साल 1986 में सुरेखा को करियर की बड़ी सफलता फिल्म तमस से मिली और इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उन्होंने अपने फिल्मी करियर में नसीम, सरफरोश, रेनकोट, हमको दीवाना कर गए, बधाई हो, आखिरी फिल्म घोस्ट स्टोरीज में नजर आई surekha sikri. जहां एक तरफ फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने कई फिल्मों में काम किया और इन फिल्मों में हर तरह के छोटे बड़े किरदार निभाए, लेकिन गम उन्हें इस बात का था। वहीं उन्होंने इन फिल्मों के बाद कई टीवी सीरियल्स में भी काम किया।
और इस दौरान surekha sikri को कई पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया। उन्हें 3 बार नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया। वहीं कई टीवी शोज के जरिए उन्होंने अपनी खास पहचान बना ली थी। लेकिन surekha sikri ने जहां एक ओर अपनी इतनी अलग और खास पहचान बनाई, तो वहीं उन्हें दर्द इस बात का था कि 42 साल के टीवी और फिल्मी करियर में उन्हें कभी भी लीड एक्ट्रेस के तौर पर पहचान नहीं मिल पाई। जीवन के आखिरी महीनों में वह आर्थिक तंगी का शिकार हुई। इलाज के लिए खर्च बढ़ रहा था और लॉकडाउन के कारण कामकाज उनका ठप हो गया था। आखिरी दिनों में बीमारी के चलते surekha sikri बेहद दर्द भरे दौर से गुजर रही थी, लेकिन उन्हें मलाल इस बात का रहा कि आखिरकार उन्हें कभी भी एक लीड एक्ट्रेस के तौर पर काम करने का मौका नहीं मिला। surekha sikri की यही इच्छा अधूरी रह गई। हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।